मार्किट में मिलने वाले समोसे का जाता रेट 10 या 15 या फिर गाउं जैसे इलाके में 5-6 रुपे होता है लेकिन आज हम आपको ऐसे समोसे के बारे में बताएंगे जो सर्फ एक रुपे का मिलता है और इसके साथ दो तरह की चटनी भी मिलती है तो कहां मिलता है ये समोसा चलिए बताते हैं समोसा हर भार्कियों की पहली पसंद होती है और इंडिया में मेहमान आ जाएं या फिर दोस्तों के साथ कहीं कुछ खाने जाना हो तो समोसा एक दम फिट बैठता है क्योंकि से लोग बेहर ज्यादा पसंद करते हैं सुबह हो या शाम समोसा चाई या कोल्डरिंग के साथ हमईशा पसंद किया जाता है लेकिन एक जगा ऐसी भी है जहाँ पर इस समोसी की कीमत अगर आप सुनेंगे तो इस कीमत को सुन कर हैरान हो जाएंगे या फिर ये भी हो सकता है कि एक एक आएक आपको ये कीमत सुन कर यकीन ना हो। बड़ा धमाका है। देखने में ये जितना छोटा है स्वाग में ये बड़े बड़ो को टकर देता है। लोग मिनी समोसे के दिवाने हैं और दूर दूर से इसे खाने आते हैं। शाम को ठेले पर खूब भीड देखी जाती है। और खास बात ये है कि आज भी इस महंगाई के दौर में यहां समोसे सिर्फ एक रुपे में मिलते हैं। बता दे कि फिरोजाबाद के आस्वाबाद चौराही पर मिनी समोसा का ठीला लगाने वाले दुकानदार रंजीश कुमार का कहना है कि वह इन मिनी समोसे को बिलकुल शुद तरीके से और छोटे साइजस में तयार करते हैं। वह आलू को मंटी से नहीं खरिते बलकि गाउ में जाकर किसान उसे आलू ले कर आते हैं और इन्हें तयार करते हैं। इसके साथ ये समोसे में डाले जाने वाले मसाले को घर पर मिक्सी से पीस कर तयार किया जाता है जो इस समोसे का स्वाद बढ़ा देता है। इसके साथ ये समोसे के साथ दो तरह की चटनी, पालक की चटनी और हरी मिर्च की चटनी दी जाती है आज महघाई के दौर में भी एक रुपए में समोसा मिलता है फिरोजबाद के लोग यहां रोज समोसी चकने आते हैं उन्होंने कहा कि आम लोग और खास तोर पर बच्चों को ध्यान में रखते हुए समोसी की साइस और दाम को कम रखा गया है। बच्चों की पहली पसंद है ये छोटे समोसे। खाने में ये समोसा बेहद ही करा रहा होता है। कुल मिलाकर यहाँ पर लोग चटखारे लेकर खाते हैं और घर के लिए पार्सल भी करवाते हैं और ये पूरे शेहर भर में चर्चा का विशय भी बना होता है। तो है ना ये कमवाल का और नायाब समोसा। देश और दुनिया से जोड़ी ऐसे ही और भी रोचक ख़बरों के लिए आप देखते रहिए के विसी न्यूस।